Hallo DLG Familie, na, wie geht's? इस वीडियो में हम देखेंगे गोएथे Zertifikat A2 की Sprechen का Teil 3. So, los geht's! A2 की Sprechen के थर्ड पार्ट में हमें किसी एक टॉपिक पर जो कि हमें दिया जाएगा अपने स्पीकिंग पार्टनर के साथ कन्वर्सेशन करनी है। अगर आपको इस पार्ट से रिलेटेड या जो स्पीकिंग के पहले दो पार्ट्स हैं उनसे रिलेटेड ओवरव्यू चाहिए कि कौन से पार्ट्स होते हैं, किस तरह से उनको डील करना होता है और उनसे रिलेटेड क्या टिप्स हैं, मैं वीडियो लिंक कर दूंगी, वो भी आप चेक कर लीजिएगा, उससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अब हम देखते हैं कि हमें गोएथे इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर जो टेस्ट दिया गया है उसमें Teil drei में क्या टॉपिक आया है। Ihr Freund Patrick hat Geburtstag. Patrick की जो कि आपका फ्रेंड है, बर्थडे है। Sie möchten ein Geschenk für ihn kaufen. आप चाहते हैं उसके लिए एक गिफ्ट खरीदना। Finden Sie einen Termin. ढूंढिए एक अपॉइंटमेंट, यानी आप और आपके स्पीकिंग पार्टनर ने कोई एक टाइम डिसाइड करना है। Let's see कि आपको और आपके पार्टनर को क्या क्यू कार्ड्स मिले हैं। Prüfungsteilnehmer oder Teilnehmerin A. Samstag, 17. Mai. अच्छा, सेवनटीन्थ मई सैटरडे का उन्होंने अलॉट ऑलरेडी दिन किया हुआ है कि इस दिन आपने गिफ्ट लेना है और आप टाइमिंग्स डिफरेंट देख सकते हैं कि Teilnehmer A इन टाइमिंग्स में क्या क्या एक्टिविटीज़ कर रहा होगा, जैसे कि lange schlafen, Frühstück bei Mario, Fahrrad abholen, Eltern anrufen, Fußballtraining und एक टाइम है 20:15 Uhr Fußball-Länderspiel im Fernsehen, यानी कि international football game on TV इस टाइम आपने देखनी है। तो let's see कि सेकंड क्यू कार्ड में क्या क्या इंफॉर्मेशन किस किस टाइम पर दी गई है। Prüfungsteilnehmer B के लिए ये ये एक्टिविटीज़ दी गई हैं टाइमिंग्स के अकॉर्डिंगली। Vormittags Großeinkauf, Frisur oder Haare schneiden, Essen bei Stefan, Schwimmen, mit dem Hund nach draußen, Arena, Kino. आप नोट कर रहे होंगे कि काफ़ी सारे टाइमिंग्स ऐसे हैं कि जिनमें इस टाइम कोई पार्टिसिपेंट फ्री है तो दूसरा नहीं है, और अगर दूसरा फ्री है तो फर्स्ट नहीं है। तो इसको आपने बेसिकली डिस्कस करना है, प्लानिंग करनी है और आर्ग्यूमेंटेशन करनी है कि मैं इस टाइम फ्री हूँ, तुम क्या कर रहे हो, या अगर तुम आ, कुछ कर रहे हो तो मैं क्या कर रहा हूँ। तो इस तरह हम डिस्कशन के तौर पर करेंगे, आर्ग्यूमेंटेशन, सजेशंस देंगे। तो अब मैं आपको जस्ट एक एग्जाम्पल के तौर पर करके दिखाऊंगी इसको। आपने तब तक डिस्कस करते रहना है जब तक किसी सोल्यूशन पर नहीं आ जाते।
छोटी सी ट्रिक जैसे मैं आपको बताती रहती हूँ, जो लाइन लिखी हो उसको मॉडिफाई करके आप कन्वर्सेशन स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि Prüfungsteilnehmer A कहता है, Weißt du ja schon, dass unser Freund Patrick bald Geburtstag hat. Wir kaufen ein Geschenk für ihn. देख रहे हैं आप, बिल्कुल इसी को मॉडिफाई किया है। Was sagst du dazu? कहता है तुम्हें तो पता है ना कि हमारे दोस्त पैट्रिक की जल्दी बर्थडे है, हमें एक गिफ्ट लेना है उसके लिए, तो तुम इस बारे में क्या कहते हो? अब देखते हैं कि Teilnehmer B इस बारे में क्या रिप्लाई करता है। Ja, das ist eine gute Idee. हाँ, ये एक अच्छा आइडिया है। Wann kaufen wir das Geschenk? Am Wochenende, oder? Mm, am Samstag. Aber ich will lange schlafen. Ich stehe erst um 10 Uhr auf. Danach treffe ich Mario. Wir wollen zusammen frühstücken. Um 13 Uhr habe ich Zeit. वो बताता है कि सैटरडे को, लेकिन ज़्यादा देर तक सोना चाहता है, जैसे कि यहाँ पर मेंशन किया गया था। और मैं 10 बजे के करीब उठूँगा, उसके बाद मारियो से मिलूँगा, हम इकट्ठे ब्रेकफास्ट करेंगे, करना चाहते हैं वॉलन। और कह रहा है कि एक बजे फिर टाइम है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि एक बजे के टाइम से रिलेटेड क्या बात करेगा Prüfungsteilnehmer B. Ach so, I see. 13 Uhr passt mir leider nicht. Stefan hat mich eingeladen und wir möchten ins Restaurant essen gehen. एक बजे मुझे सूट नहीं करता क्योंकि स्टेफान ने मुझे इनवाइट किया है और हम चाहते हैं रेस्टोरेंट में खाना खाने जाना, जैसे कि यहाँ पर मेंशन किया गया है। Okay, gegen 14 Uhr muss ich mein Fahrrad abholen, aber ich habe um 15 Uhr wieder frei, जैसे कि यहाँ पर है कि वो फिर से फ्री है तीन बजे। Schade, das geht leider nicht, weil jeden Samstag zu dieser Zeit gehe ich schwimmen. अफसोस है उसको कि इस तरह से तो सूटेबल नहीं हो रहा, हो नहीं सकता क्योंकि हर सैटरडे इस टाइम पर वो स्विमिंग करता है, जैसे कि यहाँ पर मेंशन किया गया था। Hast du vielleicht Zeit gegen 17 Uhr? क्या तुम्हारे पास में भी टाइम है पाँच बजे के करीब? Ah, 17 Uhr. Lass mich mal überlegen. Ich glaube, ich kann es schaffen. Dann machen wir so. Wir treffen uns genau um 17 Uhr am Hauptbahnhof. वो कहता है पाँच बजे, let me think, I think I can manage it. फिर वो कहता है कि हम इस तरह करते हैं कि हम एग्जैक्टली पाँच बजे मिलते हैं रेलवे स्टेशन पर।
Super, wir haben es endlich geschafft. Dann sehen wir, was für ein Geschenk wir kaufen können. Ich bin schon darauf gespannt. Bis dann. वो कहता है कि ग्रेट, हमने आखिरकार मैनेज कर लिया। फिर हम मिलेंगे और देखेंगे कि was für ein Geschenk होता है, किस तरह का तोहफ़ा उसके लिए ख़रीद सकते हैं हम। उसके लिए तो यार यहाँ पर नहीं लिखा हुआ। और वो कहता है कि I am already very excited और bis dann, till then. तो इस तरह का रफ आइडिया और स्केच है। आप ऑब्वियसली डिस्कस जब रियल लाइफ एग्जाम में करेंगे तो आपने देखना है कि कौन कौन सा क्यू कार्ड और कौन सी एक्टिविटीज़ हैं और क्या टॉपिक है, उसके अकॉर्डिंगली आप अपने सेंटेंसेस को मॉडिफाई कर सकते हैं। और ये बहुत कन्वर्सेशनल लाइवली होना चाहिए। आप अपने लफ्ज़ों के थ्रू, अपनी आवाज़ के टोन के थ्रू अपनी फीलिंग्स भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, तो वो ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट और मार्क्स गेनिंग होता है। जाते जाते आपको कुछ इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशंस बताती जाऊं, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं सिचुएशन के अकॉर्डिंगली। जैसे कि अगर आपके स्पीकिंग पार्टनर ने कोई अच्छी सजेशन दी है तो आप उसको कमेंट कर सकते हैं, Das ist ein guter Vorschlag, that is a good suggestion या रिकमेंडेशन मतलब होता है Vorschlag का, और इसी का वर्ब बनता है vorschlagen जो कि trennbares Verb है। तो उसको आप इस तरह से सेंटेंस में यूज़ करते हैं, ich schlage vor dass, और आगे जो भी बात है कि I recommend that blah blah blah. उसके बाद आप यह भी कह सकते हैं ich mache einen anderen Vorschlag। अगर आपको अपने दोस्त की सजेशन अच्छी नहीं लगी और आप चेंज करना चाह रहे हैं तो आप इस तरह से कहेंगे कि I make another recommendation. आप अपने स्पीकिंग पार्टनर से एग्री कर रहे हैं किसी बात पर तो आप इन तीनों एक्सप्रेशंस में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि einverstanden, damit bin ich einverstanden oder ich stimme zu। Zustimmen Verb का मतलब है टू एग्री और ये भी trennbares Verb है। जो आइडिया आपके पार्टनर ने आपको दिया है आपको अच्छा लगा है तो आप उनको कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं इस तरह से, gute Idee oder die Idee gefällt mir। अगर आप कहते हैं कि कह तो तुम सही रहे हो लेकिन आगे फिर आप अपनी डिसएग्रीमेंट शो करते हैं तो आप इस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं, du hast recht, aber जो भी आपने आगे बात करनी है वो यहाँ आ जाएगी। उसके अलावा wir können vielleicht, हम कर सकते हैं मे बी, और जो भी आपकी आगे सजेशन है। और अगर आपने फाइनली किसी बात पे एग्री कर लिया है तो आप कहते हैं ja, dann machen wir es, हाँ फिर हम कर लेते हैं इस तरह। तो इस तरह के एक्सप्रेशंस आप यूज़ करके बहुत सी अच्छी तरह स्पीकिंग के एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं।
ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। मेरे चैनल को अब तक नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। अपने दोस्तों के साथ भी इन वीडियोस को ज़रूर शेयर किया करें। अच्छा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स हमेशा चेक किया करें क्योंकि उसमें मिलते हैं आपको एक्स्ट्रा रिसोर्सेज और लिंक्स। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bis dann.